हारे कृष्णा राधे राधे मैं जो किशोरी जी लेकर आये थी जिनका मैंने पर्मनेंट मेकाप आपको करके दिखाया था आज इस वीडियो में मैंने उनका जनम कैसे किया वही इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाऊंगी इनका जनम कराने के लिए हमें कुछ फल चाहिएंगे और कुछ फूल चाहिएंगे अब मैंने एक पतीला लिया है उस पतीले के अंदर मैंने पहले फल रखे हैं और फल रखने के बाद में फिर कुछ फूल रखे हैं कि अब फूलों के बीच में मैं जो अपने किशोरी जी का विग्रह लेकर आई हूं आप देखरें मैंने फूल रख दिये हैं अब जो मैं अपनी किशोरी जी का विग्रह लेकर आई हूं अब मैं वो इसमें रखूंगी और फिर उपर से हम फिर से फूल से उन्हें ठक देंगे और ये मैंने रात में इन्हें करके रख दिया था जिससे कि हम सुबा इनका जनम कराएंगे तो ये मैंने रात में करके रख दिया ये जरूरी नहीं है कि आप रात में ही करके रखो आप दो गुंटे पहले भी ऐसा करके रख सकते हैं तो ये मैंने रात में करके रख दिया है, अब अगले दिन हम सुबा इनका जनम करेंगे, अब हम इनका पंचा मित से स्नान कराएंगे, तो पंचा मित के लिए हमें दूद, दही, घी, शेहद और गंगा जल, और ये लोटे में मैंने साधा पानी लिया है, इसमें थोड़ा गं दाला है, फिर ये हम दूद से इसनान कराएंगे, और हम अपने किशोरी जी को अच्छे से दूद से पहले मल-मल की खूब इसनान कराया है, फिर मैं दही डालूगी, अब मैंने दही से इसनान करा रही हूंने, और फिर घी डाला है थोड़ा सा, घी मैंने बहुत थोड़ा क्योंकि गी डालने से क्या होता है कि हमारा जो विग्रह होता है वह थोड़ा चिकना हो जाता है तो इसलिए घी का अप्योग आप कम करें आप दूद और दही का उपयोग ज्यादा करें जिससे कि हमारी किशोरी जी का चेहरा एक दम निखर कराए और बहुत ही सुन्दर लगे मैंने स्थान करा दिया आप मैं उन्हें कपड़े पहना रहे हूं टौवल से पूछ कर तो पहले जैसे हम छोटे बच्चों को पहले लंगोटी पनाते हैं और ज पंचीं बहुत नीचे भी कपड़े पहना थे लंगोटी और इनर पहनाती हूं उसके बास मैं उन्हें गरम कपड़े पहनाते हूं away आपने किशोरी जी को भी कपड़े बनाए हैं यह देखिए हमारी किशोरी जी तयार हो गई हैं मैंने किशोरी जी के पैरों की छाप भी ली थी मैंने एक प्लेट में रोली की थी उससे छाप ली थी आपने आर्ती की और आर्ती कर ले हैं इनका जन्म करा के हमने खीरतन किया छोटा सा कीरतन के बाद फिर आर्ती और आर्ती के बाद भोग लगाया और इनका नाम भी रखा मैंने किशोरी जैसे मैंने अपने लड़ू को पाल का रखा हुआ है काना आई होप आपको किशोरी जैन मुझ सब अच्छा लगा होगा तो मुझे कमेंट में बताइएगा और इस वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए किजए लगा हुआ हुआ है